दोस्तों, आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर मैं आज आप लोगों को BA part 3 का economics honours paper 6 बताने वाला हूँ। इसका जो आज का क्वेश्चन है वह है कृषि क्रांति से क्या समझते हैं, ब्रिटेन में कृषि क्रांति के कारणों की व्याख्या करें या ग्रेट ब्रिटेन की कृषि क्रांति की सामाजिक और आर्थिक कारणों की विवेचना करें। ये दोनों क्वेश्चन भी आएँगे तो आपको क्या लिखना है सो मैं बता रहा हूँ। इसको क्या करना है, आपको ध्यान से देखना है, सुनना है। अगर नहीं देखते हैं तो सुन भी लेते हैं तो आपको बहुत ही हेल्पफुल करेगा। तो चलिए देखते हैं। इंग्लैंड में 18वीं शताब्दी में कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन हुए, जिसे कृषि क्रांति के नाम से जाना जाता है। 18वीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक इंग्लैंड गाँवों का कृषि प्रधान देश था और वहाँ के लोग का मुख्य पेशा कृषि खेती पेशा खेती करना था। उस समय तक इंग्लैंड में प्राचीन तथा मध्यकालीन तरीकों एवं पुराने यंत्रों से खेती की जाती थी। प्रचलित प्रथा के अनुसार जिस खेती में 2 साल फसल बोई जाती थी उसे तीसरे वर्ष खाली छोड़ दिया जाता था। ऐसी मान्यता थी कि खेत खाली छोड़ देने से उसको उर्वरा शक्ति फिर से प्राप्त होगी। भारत के समान वहाँ भी खेत छोटे-छोटे तथा दूर-दूर छिटके हुए थे। खेत खुले होने के कारण उन्हें पशुओं के द्वारा चरे जाने का भय भी बना रहता था। चलने के लिए चलने के लिए खेतों के बीच में पगडंडी भी बनी रहती थी। खेतों में गेहूं तथा राई आदि का फसलें बोई जाती थी। लोग प्रायः जई तथा जौ की रोटी खाते थे। खेती करने वाले किसान एक साथ खेती करते थे। फसलें एक साथ बोई जाती थी तथा एक साथ काटी जाती थी। खेतों में बीज छिड़क कर ही बोए जाते थे। खेतों खेती का कार्य घोड़ों द्वारा होता था। प्रत्येक किसान के पास घोड़ा नहीं था। जमींदार लोग लगान तो लेते थे परंतु जमीन पर एक पैसा भी खर्च नहीं करते थे। किसान तो निर्धन थे ही, साथ ही उनका खेती करने का तरीका भी पुराना था। पुरानी पद्धति से खेती करने से अनेक नुकसान थे। खेत दूर दूर पर थे जो कृषि लगान की दृष्टि से अलाभकारी थे। इससे समय इससे समय और श्रम की भी बर्बादी होती थी। खुले होने के कारण खेत पशुओं द्वारा चर लिए जाते थे। इससे काफ़ी फसल नष्ट हो जाया करती थी। इस पुरानी पद्धति में कुछ लाभ भी थे। गाँव में गाँव वाले स्वावलंबी थे और अपनी आवश्यकता की वस्तु स्वयं उत्पन्न कर लिया करते थे। गाँव के सभी व्यक्ति काम में लगे रहते थे। कोई भी भूमिहीन नहीं था। अपाहिज, बूढ़े, रोगी आदि व्यक्तियों को आश्रम से खाना मिल जाया करता था।
कृषि व्यवस्था में परिवर्तन क्या हुआ, कब हुआ? 18वीं शताब्दी में ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई थी जिससे कृषि सुधार करना आवश्यक हो गया था। इंग्लैंड की जनसंख्या में लगातार वृद्धि हो रही थी, इसलिए अनाज की भी आवश्यकता पड़ने लगी। इस युग में युद्ध अधिक हो रहे थे, इसलिए विदेश से अनाज मंगाने में भी कठिनाई होती थी, अतः अपने देश में अधिक अन्न उपजाना आवश्यक हो गया था। इन सब कारणों से भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए तथा जोते जाने वाले खेत को हर तीसरे साल प्रति न छोड़ने के लिए लोग नाना प्रकार के उपाय ढूँढने लगे और उन्होंने अपनी चेष्टाओं में काफ़ी सफलता भी प्राप्त की। ऐसी क्रांति लाने वाले अनेक साहसी और उद्योगी पुरुष पुरुष हुए जिन्होंने देश की अवस्थाओं को सुधारने में बड़ा सहयोग दिया। ब्रिटेन में कृषि क्रांति का क्या कारण था? ब्रिटेन की इस कृषि क्रांति के लिए निम्नलिखित मुख्य कारण थे। तो देखते हैं, पहला, जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि। ब्रिटेन की जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि हुई, जिसके परिणाम स्वरूप खदानों की मांग में भी असातित वृद्धि हुई। नेपोलियन के साथ युद्ध के कारण बाहर से खदानों का आयात असंभव नहीं था। ऐसी स्थिति में ब्रिटेन को अपने खदानों की अतिरिक्त मांग को देश की कृषि से ही पूरा करने के लिए बाध्य होना पड़ा। अब कृषि के तत्कालीन पद्धति के आधार पर उपज में वृद्धि संभव नहीं थी, अतएव इसमें सुधार लाना आवश्यक हो गया। परिणाम स्वरूप इस युग में तीव्र गति से घेराबंदी आंदोलन प्रारंभ हुआ। घेराबंदी आंदोलन के परिणाम स्वरूप छोटे-छोटे तथा बिखरे खेतों को बड़े-बड़े चक्कों में चकों में मिला दिया गया। इससे बड़े-बड़े फार्म स्थापित किए जाने लगे। इन बड़े-बड़े फार्मों में अधिक पूंजी तथा नए औजारों के आधार पर कृषि की जाने लगी। अगला पॉइंट जो है वह है कृषि का पूंजीकरण। कृषि के क्षेत्र में पूंजी के प्रयोग ने भी ब्रिटेन में कृषि क्रांति के लिए मार्ग तैयार किया। व्यापारवादी पद्धति के अंतर्गत इस युग के व्यापारियों एवं व्यवसायियों ने विदेशी व्यापार से बहुत अधिक धन उपार्जित किया और चूँकि और चूँकि उस समय ब्रिटेन में भूमि सामाजिक प्रतिष्ठा एवं राजनीतिक शक्ति का आधार थी, अतः वह भूमि में पूंजी लगाने लगे। इससे भी कृषि क्षेत्र में सुधार को प्रोत्साहन मिला। अगला जो पॉइंट है वो है औद्योगिक क्रांति के प्रभाव। क्या है प्रभाव? तो ब्रिटेन की कृषि क्रांति के लिए मार्ग प्रशस्त करने में वहाँ की औद्योगिक क्रांति ने भी अथयोचित सहयोग प्रदान किया। औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप यहाँ हस्तशिल्प धीरे धीरे समाप्त होने लगा। अतएव छोटे छोटे किसान इसका परित्याग कर औद्योगिक केंद्रों में बसने लगे। इससे कृषि कृषक श्रमिकों का अभाव सा हो गया, जिससे विवश होकर कृषि के क्षेत्र में नए नए यंत्रों को अपनाया जाने लगा। इससे कृषि का यंत्रीकरण होने लगा। अगला जो पॉइंट है वो कृषि को राजकीय संरक्षण तो क्या हुआ प्राप्त? तो ब्रिटेन का कृषि क्रांति का एक प्रधान कारण खेती के तरीकों में सुधार के लिए राजकीय संरक्षण भी था।
जॉर्ज तृतीय, जिसे उस समय कृषक जॉर्ज कहा जाता था, का नाम इस संबंध में विशेष सम्मान के साथ लिया जाता है। कृषि क्रांति आंदोलन के फलस्वरूप बहुत कुछ कृषि मंडल के मंत्री आर्थर यंग के कारण थी, जिन्होंने इंग्लैंड एवं फ्रांस की विस्तृत यात्रा की और विभिन्न जिलों में प्रचलित तरीकों एवं उपायों का तुलनात्मक विवरण प्रकाशित किया। इससे भी कृषि क्रांति को बहुत अधिक सहयोग प्राप्त हुआ। अगला जो पॉइंट है वह है खाद्यान्नों के मूल्यों में वृद्धि। ब्रिटेन के कृषि क्रांति के प्रमुख कारण खदानों का अधिक मूल्य था। जनसंख्या में वृद्धि के साथ साथ खदानों की मांग बढ़ी और मांग में वृद्धि से मूल्य में भी वृद्धि होने लगी। और सोलह सौ नवासी ईस्वी के खदान सहायता अधिनियम से मूल्य वृद्धि की प्रवृत्ति को और भी बल मिला। इससे कृषि कार्य लाभदायक हो गया। इस प्रकार इस युग में ब्रिटेन की कृषि क्रांति बहुत से कारणों का परिणाम थी। इन कारणों के परिणाम स्वरूप ही उद्योग धंधों की तरह कृषि के क्षेत्र में भी ब्रिटेन ने यूरोप तथा विश्व के अन्य देशों के पथ प्रदर्शक के रूप में कार्य किया। कृषि क्रांति के लाभ क्या हुए? तो कृषि क्रांति का लाभ कृषि का उपज बढ़ाना। उपज बढ़ाने से किसानों की आय में वृद्धि हुई, पशुओं की संख्या में वृद्धि होने से सप्लाई में दोगुनी वृद्धि हो गई, दूध की पैदावार भी लगभग दोगुनी हो गई। क्रांति कृषि क्रांति से हुई हानियाँ क्या हुआ? तो कृषि क्रांति से धनी अधिक अधिक बन गया, मतलब धनी जो है अधिक धनी बन गया तथा निर्धन और भी निर्धन बन गया। नए यंत्र और नए साधन तनिक धनिकों के लिए थे तो थे, परंतु निर्धन किसान उसका लाभ नहीं उठा पाते थे। धनी किसान साल में दो तीन फसल आसानी से उत्पन्न कर लेता था, परंतु निर्धन किसान धनाभाव के कारण उनका मुंह ताकते रहते थे। चकबंदी भी धनिकों के लिए ही थी, गरीब किसान को ब्याज तो देना पड़ता था, परंतु भूमि सबसे खराब मिली मिलती थी। पहले छोटे बड़े स्त्री पुरुष कृषि कार्य में लगे रहते थे, परंतु यंत्रों के प्रचार से धनी लोग थोड़े मजदूर रखकर भी काम चला लेते थे, जिससे बेगारी बढ़ती जाती थी। एनक्लोजर एक्ट का दुष्परिणाम क्या हुआ कि एफ आर वेस्ट ने लिखा है कि एन एनक्लोजर एक्ट धनिक वर्ग के लिए बनाए गए थे। निसंदेह उन्होंने कृषि की दशा सुधार कर खाद्य समस्या का समाधान किया था, परंतु इन्होंने निर्धन की स्वतंत्रता को नष्ट कर दिया था। यंग ने भी कहा बीस में उन्नीस एनक्लोजर एक्ट गरीब के लिए बड़े हानिकारक सिद्ध हुए और कुछ के लिए तो बहुत ही खतरनाक सिद्ध हुए। कृषि क्रांति के फलस्वरूप बेईमानी में वृद्धि होने लगी, लोगों का नैतिक पतन होने लगा था। जमीन की कीमत बढ़ने से जमींदार जमीन बेचकर आनंद तथा विलास की जीवन बिताने लगे थे। शराब पीने वालों की संख्या बढ़ गई थी। इस प्रकार लोगों का नैतिक पतन हो गया था। तो अगला जो क्वेश्चन है वह है, यदि उन्नीसवीं सदी का तृतीय चतुर्थांश ब्रिटेन की कृषि का स्वर्णिम युग था तो अंतिम चतुर्थांश विकट अवसाद का समय था, विवेचना करें। तो ये क्वेश्चन मैं तो नहीं बताऊंगा, परंतु आप लोग पढ़ लेंगे। अगला क्वेश्चन मैं लेकर के फिर आऊँगा, तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए। Thank you for watching.